हेलो गाइज़, आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ डिलीशियस सी Matar ki sabji. बहुत ही डिलीशियस ये सब्ज़ी लगने वाली है। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करें। बहुत कम मसालों में और घर पर इसलिए ये बनकर तैयार हो जाती है। खाने में भी ये उतनी ही डिलीशियस लगने वाली है जितनी कि ये देखने में लग रही है। एकदम shahi sabji ये बनकर तैयार हो जाती है, वो भी कुछ ही मसालों में। हमने क्या किया है, पहले मटर को छील लिया है। छीलने के बाद इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है। ये देखिए मटर लग रही है ना एकदम साफ़ और तरोताज़ा। अब हमने ली है कुछ एक वेजिटेबल्स। वेजिटेबल में हमने लिया है अनियन, जिसमें हमने तीन से चार अनियन लिए हैं, तीन से चार हमने टमाटो लिए हैं, एक कैप्सिकम ली है, दो ग्रीन चिलीज और एक अदरक का टुकड़ा लिया है। अनियन को हमने छील लिया है और बाकी सबको हमने वॉश कर लिया है अच्छे से। वॉश करने के बाद हम इन्हें कट करेंगे। इससे पहले हम लेंगे थोड़े से काजू, आठ से दस हमने काजू लिए हैं। थोड़े से खड़े मसाले भी हम लेंगे साथ में। एक छोटी इलायची ली है, एक बड़ी इलायची ली है, दो लौंग लिए हैं और एक दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा हमने इसमें लिया है। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डेढ़ से दो गिलास पानी ऐड करेंगे। ये देखिए ज़्यादा पानी हमें ऐड नहीं करना है, उतना ही पानी हमें ऐड करना है जितना कि ये वेजिटेबल्स ऑब्जर्व कर ले। मैंने इसमें डेढ़ गिलास पानी लिया है। अब हम क्या करेंगे, जब तक हमारा पानी गर्म हो रहा है तब तक हम इन वेजिटेबल्स को चॉप कर लेंगे। ये देखिए मैंने tomato, onion, capsicum, green chilli और अदरक सबको चॉप कर लिया है। मोटा मोटी हमें चॉप करना है, ज़्यादा फाइन हमें इन्हें चॉप नहीं करना है। ये देखिए पानी भी हमारा उबल कर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे, हमने जो अनियंस को कट किया था वो ऐड कर लेंगे। साथ में ऐड करेंगे टमाटो। अब ऐड करेंगे कैप्सिकम्स। ये देखिए चॉप की हुई कैप्सिकम्स इसमें ऐड कर लेंगे। साथ में ग्रीन चिलीज और अदरक का टुकड़ा जो हमने लिया था वो भी इसमें ऐड कर लेंगे इस तरीके से। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने काजू लिए थे आठ से दस, वो भी इसी में ऐड कर लें। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने खड़े मसाले लिए थे, खड़े मसाले आप इसमें ऐड कर लें। अच्छे से इन्हें मिक्स करें ताकि जो मसाले हैं, काजू हैं, सब आपस में मिक्स हो जाएं और पानी में मिक्स होने के बाद ये अच्छे से उबल जाएं। ये देखिए इस तरीके से मिक्स कर लें और उबलने के लिए इन्हें छोड़ दें। ढक्कन लगाकर हम इन्हें उबाल लेते हैं ताकि ये सॉफ्ट हो जाएंगे। सॉफ्ट हो जाएंगे तो इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। जब तक कि ये सब सॉफ्ट हो रहे हैं तब तक हम एक स्लरी बनाकर तैयार कर लेंगे। हमने लिया है टर्मरिक पाउडर, साथ में हमने लिया है रेड चिली पाउडर, डेढ़ चम्मच लिया है कोरिएंडर पाउडर और इसमें पानी डालकर हम क्या करेंगे, स्लरी की तरह इसे तैयार कर लेंगे। पानी जो है थोड़ा थोड़ा करके ऐड कीजिएगा, सारा पानी एक साथ ऐड ना करें। इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और इसकी एक स्लरी बनाकर तैयार कर लीजिए। ये देखिए गांठें इसमें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, एकदम लिक्विड फॉर्म में आप इसे बनाकर तैयार कर लें। इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा देती हूँ कैसी इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, एकदम लिक्विड ही फॉर्म में इस तरीके से ये होना चाहिए। देखिए ये भी हमारा उबल कर तैयार होने वाला है, लेकिन अभी जो टमाटर है वो हल्के से सॉफ्ट नहीं हुए हैं, इन्हें और सॉफ्ट करना है। जब तक इन्हें सॉफ्ट करना है जब तक कि ये पानी को ऑब्जर्व ना कर ले। फिर से ढक्कन लगा दिया है पाँच मिनट के लिए और देखिए सारा पानी इन्होंने ऑब्जर्व कर लिया है। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे पहले इन्हें, बिल्कुल गरम गरम को इनको ब्लेंड ना करें। ठंडा होने के बाद ये देखिए ज़्यादा ठंडा हमने नहीं किया, हल्का सा ठंडा कर लिया है। अब इसे मिक्सी के जार में डालेंगे और इसकी प्यूरी बनाकर तैयार कर लेंगे। फ़ाइन पेस्ट हमें बनाना है। मैंने इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। अगर आप इसे छानना चाहें तो मोटी छलनी से इसे छान सकते हैं ताकि आपकी प्यूरी इक्वल हो जाए। मेरी जो प्यूरी है वो अच्छी बनी थी इसलिए मैंने इसे नहीं छाना है। अब हमने कढ़ाई ली है, उसमें हम डालेंगे कोई भी ऑयल, कोई भी ले सकते हैं आप, रिफाइंड ऑयल, सरसों का तेल। उसमें हम डालेंगे जीरा, जीरा को चटकने देंगे। ये देखिए जीरा हमारा चटक चुका है, इसमें ऐड कर देंगे हमने जो प्यूरी पीस के रखी थी वो वाली प्यूरी हमने इसमें ऐड कर दी है। दो मिनट के लिए इसे पकाएंगे। ये देखिए अब इसने घी छोड़ना शुरू कर दिया। दो मिनट में ये घी छोड़ना शुरू कर देती है और पक जाती है। ये देखिए थोड़ा सा पकने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने मसाले वाली स्लरी तैयार करी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे इस तरीके से और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कलर आ जाए। अभी तक हमने इसमें कोई भी मसाले ऐड नहीं किए थे, अभी अभी इसमें हमने मसाले ऐड किए हैं तो थोड़ा सा कलर आ जाए। साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे मटर। मटर के दाने हमने ऐड किए हैं क्योंकि मटर जो है हमारी वो कच्ची ही थी, अभी हम इसमें ऐड कर रहे हैं तो इसे पकाने की अभी ज़रूरत है। ये देखिए अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। ये देखिए हाथों से स्प्रिंकल करते हुए रगड़ के इसको अच्छे से डालेंगे और ढक्कन लगाकर इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। पानी हमने ऐड नहीं किया है, पानी हम प्लेट के ऊपर ऐड कर रहे हैं। आप चाहें तो डायरेक्टली गर्म पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखिए दस मिनट बाद जो है मटर हमारी पकनी शुरू हो गई है, लेकिन अभी ये थोड़ी सी कच्ची है, इसे दोबारा थोड़ी सी देर के लिए हम इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं। ये देखिए पूरी तरह से ये सॉफ्ट नहीं हुई है, इसलिए हमने इसे वापस ढक्कन लगा दिया है और थोड़ी देर के लिए पकने के लिए फिर से रख दिया है। ये देखिए पानी जो है हम कम हो रहे हैं तो और डाल दे रहे हैं प्लेट के ऊपर। अब जो है मटर पककर तैयार हो चुकी है, उसमें हम ऐड करेंगे नमक और गरम मसाला। नमक और गरम मसाला, नमक जो है हमने पहले ऐड किया ही नहीं था तो अब हम लास्ट में इसे ऐड कर रहे हैं। गरम मसाला भी हमने इसमें ऐड कर दिया। अब ऐड करेंगे दो चम्मच मलाई और मलाई ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स करेंगे इसको बिल्कुल।
इस तरीके से आप इसे स्टर करते रहें और अच्छे से मिक्स करने के बाद दो तीन मिनट के लिए आप ढक्कन लगा दें ताकि ये मलाई का जो है थोड़ा सा इसमें अच्छा कलर आ जाए और अच्छे से ये इसमें मिक्स हो जाए। इसीलिए हमने इसे ढक लिया है। पाँच मिनट बाद हमारी सब्ज़ी पककर तैयार हो जाएगी, फिर हम इसे किसी बाउल में सर्व कर लेंगे। ये देखिए, आप इसका लुक देखिए, एकदम रिच लुक आ रहा है। ग्रेवी जो है बहुत ही पतली पतली नहीं लग रही है, बहुत ही अच्छी होटल जैसी इसकी ग्रेवी बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए, खाने में ये बहुत ही डिलीशियस लगेगी। कोई गेस्ट आए तो आप इसे दस मिनट में बना के फटाफट से तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही डिलीशियस लगने वाली सब्ज़ी जो है बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर करें ताकि मिलती रहें आपको मेरी नई नई रेसिपीज। तो हमारी ये सब्ज़ी तो बनकर तैयार हो गई है। आप कमेंट सेशन में ज़रूर बताएँ आप मेरी कौन सी अगली रेसिपी देखना पसंद करेंगी, तो वही रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँ। एक छोटी सी रेसिपी और है मेरे पास आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। देखिए, हम बना रहे हैं आलू और हमने लिए हैं टमाटर। तीन टमाटर को हमने चॉप कर लिया है, साथ में एक ग्रीन चिली भी ली है जिसे हमने चॉप कर लिया है, साथ में थोड़ा सा जिंजर भी लिया है। आ, ये देखिए, सबको मैंने चॉप कर लिया है, साथ ही में आलू को उबाल लिया है और छील लिया है। इन सब का हम पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, मैंने इन सब का पेस्ट बना लिया है। इस तरीके से पेस्ट बनाकर आप तैयार कर लें। तीनों चीज़ों को एक साथ ही आप मिक्सी में डालें और ब्लेंड कर लें। अब हम लेंगे एक कढ़ाई या पैन, उसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल आप सरसों का ले सकते हैं या रिफाइंड ऑयल भी, कोई भी ऑयल आप इसमें यूज कर सकते हैं। देखिए, एक जीरा मैंने डाल के देखा तो तेल जो है वो गर्म हो चुका है, तो हम आधा चम्मच जीरा इसमें ऐड कर देंगे और साथ में ऐड कर देंगे अब इसमें चटकने के बाद जो हमने प्यूरी बना के रखी थी टमाटर और ग्रीन चिल्ली वाली, वो वाली इसमें ऐड कर देंगे। अच्छे से इसे स्टर करेंगे मिक्स करते हुए। ये देखिए, इस तरीके से बहुत जल्दी ये पक जाती है। टमाटर जो है पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लेता है, लेकिन फिर भी हम इसे अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़े से कड़ी लीव्स। आप चाहें तो तेल में भी पहले कड़ी लीव्स ऐड कर सकते हैं, पर मैंने बाद में किए क्योंकि थोड़े से टाइट हो जाते हैं, पहले ऐड करते हैं तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर इसमें ऐड किया है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि हल्दी अपना कलर अच्छे से पकड़ ले। ये देखिए, जैसे हमने हल्दी ऐड की है कलर आना शुरू हो गया है। अब डालेंगे नमक, रेड चिली पाउडर और कोरिएंडर पाउडर। तीनों चीज़ें हमने डाल दी है। अच्छे से इन्हें भी मिक्स कर देंगे। मसाले देखिए, मैंने बेसिक से मसाले लिए हैं जो डेली वेज की सब्जी में हम डालते हैं। कोई भी बाहर का मसाला जैसे गरम मसाला, काली मिर्ची, ऐसा कोई भी मसाला मैंने नहीं लिया है। जो रूटीन लाइफ में हम यूज करते हैं वही मसाले इसमें ऐड किया है। नमक, मिर्ची, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर। अच्छे से जब ये पक जाए, ये देखिए अच्छे से पक गया है। थोड़ी सी कसूरी मेथी मैंने इसमें ऐड कर दी है।
इस तरीके से आप कसूरी मेथी को ज़रूर ऐड करें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मसाला रोस्ट होने के बाद इसे ऐड कर दें, हल्का सा इसे भूनें और देखिए हमारा मसाला जो है पककर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। ये देखिए गर्म पानी लें, ठंडा पानी ऐड ना करें। थोड़ा सा हम लेंगे गर्म पानी और इसमें ऐड कर देंगे। आधा गिलास के आसपास मैंने पानी लिया है और इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें क्या करेंगे, थोड़े से मटर डाल लेंगे। मटर डालना जो है वो ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल लीजिए और नहीं डालना चाहें तो मत डालिए। हल्का सा बॉयल आने के बाद हमने इसमें मटर डाल दिया है। ये देखिए मटर डालने के बाद हल्का सा इसे स्टर कर देंगे। जब तक कि ये पानी में उबाल आ रहा है तब तक हम देख लेते हैं कि आलू को हम थोड़ा सा इस तरीके से पक कर लेंगे ताकि जो सारा मसाला है वो आलू के अंदर चला जाए। कोई भी फोक ले लीजिए, फोक है, टूथपिक है आपके पास, जो भी अवेलेबल है वो ले लीजिए और इस तरीके से आलू को पक कर लीजिए। ये देखिए, ताकि अच्छे से जो नमक है वो आलू के अंदर चला जाए। नमक, मिर्ची, धनिया सब आलू में देखिए जो पानी में है अब तक बॉयल आ चुका है, तो इसमें आलू डाल देते हैं इस तरीके से। हमने इसमें ऐड कर दिया है पटैटो और अच्छे से इन्हें स्टर करेंगे। अब क्या करेंगे, ढक्कन लगाकर इसे 10 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि जो हमारी ग्रेवी है हल्की सी थिक हो जाए और जो मसाले हैं वो आलू के अंदर चले जाएं। तो ढक्कन लगाकर आप इसे पकाएं इस तरीके से और देखिए 10 मिनट के बाद हमारी जो सब्जी है ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो गई है। कैसे इसमें बबल्स आ रहे हैं, लेकिन जैसे ही ये ठंडी होगी तो इसकी जो ग्रेवी है वो थिक हो जाएगी। अभी देखिए ये गर्म है, मैं आपको ठंडा होने के बाद दिखाती हूँ किस तरीके से ये ग्रेवी जो है थिक हो जाएगी और बहुत ही अच्छा रिच लुक देगी, जिसमें कि हमने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है एक्स्ट्रा। तो ये देखिए ठंडा होने के बाद कैसी ये सब्जी हो जाती है, बहुत ही अच्छा लुक देती है और इसमें बिल्कुल बेसिक से मसाले ऐड किए गए हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें।